Hello students, UPSC guiding principles channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। स्टूडेंट, हम उत्तराखंड एक समग्र अध्ययन जो कि परीक्षा वाणी की बुक है, इसको स्टडी कर रहे थे। स्टूडेंट, अपने इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे थारू जनजाति और जो उत्तराखंड में पाई जाने वाली भोटिया जनजाति है, इनके बारे में। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहले हम पढ़ रहे हैं थारू जनजाति के बारे में। सबसे पहला क्वेश्चन है, राज्य के कुल थारू आबादी में ज़्यादातर लोग निवास करते हैं। कौन से डिस्ट्रिक्ट में निवास करते हैं? सबसे ज़्यादा जो थारू थारू आबादी के लोग हैं वो निवास करते हैं सबसे ज़्यादा उधम सिंह नगर डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनसंख्या की दृष्टि से राज्य व कुमाऊं क्षेत्र का सबसे बड़ा जनजातीय समूह कौन सा है? तो इसका आंसर है थारू जनजाति। क्या है? थारू जनजातीय समुदाय उत्तराखंड राज्य में राज्य का और साथ ही कुमाऊं क्षेत्र का सबसे बड़ा जनजातीय समूह है। इसमें हमने पढ़ा था कि जो सबसे बड़ी जनजाति है उत्तराखंड की वो कौन सी जनजाति है? थारू जनजाति है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्यतः थारुओं को माना जाता है किरात वंश का। ठीक है, सामान्यतः थारुओं को माना जाता है किरात वंश का। सामाजिक रूप से थारू लोग कितने वर्गों में बटे होते हैं? सामाजिक रूप से थारू लोग कई गोत्रों या कुरियों में बटे होते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है, बड़वायक, बट्टा, रावत, व्रतियाँ, महतो व डहेत आदि थारू के क्या हैं? गोत्र या कुरियाँ हैं। थारू के जो थारू जनजाति के लोग के लोग हैं उनका गोत्र या कुरियाँ क्या क्या हैं? उनके गोत्र हैं बड़वायक, बट्टा, रावत, व्रतियाँ, महतो व डहेत आदि थारू जनजाति के क्या हैं? प्रमुख गोत्र या कुरियाँ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थारुओं के शारीरिक लक्षण ज़्यादा किससे मिलते हैं? ठीक है, थारुओं के जो शारीरिक लक्षण हैं वो मिलते हैं मंगोल प्रजाति से। उसके बाद नेक्स्ट है, जो थारू जनजाति के लोग हैं वो किस प्रकार की भाषाएं बोलते हैं? थारू जनजाति के लोग बोलते हैं अवधी, मिश्रित पहाड़ी, नेपाली व भावरी भाषाएं बोलते हैं। थारू जनजाति के लोग अवधी, मिश्रित पहाड़ी, नेपाली व भावरी भाषाएं बोलते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, थारू स्वयं द्वारा निर्मित शराब को क्या कहते हैं? इसका आंसर है जाड़। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, थारू में दोनों पक्षों में विवाह तय होने को क्या कहा जाता है? थारू में दोनों पक्षों में विवाह तय होने को पक्की पौड़ी कहा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, थारू में विवाह की सगाई रस्म को क्या कहा जाता है? थारू में विवाह की सगाई रस्म को अपना पराया कहा जाता है। स्टूडेंट एग्जाम में इस तरीके से पूछा जाता है कि ये जो पक्की पक्की पौड़ी है, ये प्रथा किस जनजाति से संबंधित है या या पक्की पौड़ी क्या है? तो इसका आंसर होगा पक्की पौड़ी है थारू जनजाति में दोनों पक्षों में जो विवाह तय होता है उसको पक्की पौड़ी कहते हैं। और जो पक्की पौड़ी है ये किससे रिलेटेड है? थारू जनजाति से रिलेटेड है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और अपना पराया इसी तरीके से, अपना पराया किससे रिलेटेड है? ये भी थारू जनजाति से रिलेटेड है। और अपना पराया क्या है? थारू में विवाह की सगाई रस्म को अपना पराया कहा जाता है। अभी तक एग्जाम में पक्की पौड़ी पूछा गया है कि पक्की पौड़ी क्या है। पक्की पौड़ी थारू जनजाति में दोनों पक्षों में विवाह तय होने को कहा जाता है। और पक्की पौड़ी की प्रथा भी किससे रिलेटेड है? थारू जनजाति से। और अपना पराया किससे रिलेटेड है? थारू जनजाति से। ये दोनों ही किससे रिलेटेड है? विवाह के विवाह से रिलेटेड हैं। ठीक है, पक्की पौड़ी में क्या होता है कि थारू में दोनों पक्षों में विवाह तय होने को कहा जाता है पक्की पौड़ी। और जो विवाह की सगाई रस्म है उसको अपना पराया कहा जाता है थारू जनजाति में। उसके बाद उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, थारू जनजाति में विधवा विवाह के बाद दिए जाने वाले भोज को क्या कहा जाता है? थारू जनजाति में विधवा विवाह के बाद दिए जाने वाले भोज को कहा जाता है लठ भरवा भोज। ठीक है, लठ भरवा भोज किससे रिलेटेड है? ये भी थारू जनजाति से ही रिलेटेड है। एग्जाम में अगर पूछा जाए कि लठ भरवा भोज किस, जो लठ भरवा भोज है ये किस जनजाति से संबंधित है, तो उसका आंसर है लठ भरवा भोज थारू जनजाति से संबंधित है। लठ भरवा भोज में क्या होता है? लठ भरवा भोज में विधवा विवाह के बाद दिया जा दिया जाने वाला ये भोज है। ठीक है, विधवा विवाह के बाद दिया जाने वाला जो भोज है उसको लठ भरवा भोज कहा जाता है थारू जनजाति के द्वारा। ठीक है, ये थारू जनजातियों में ये एक तरीके से परंपरा है। उसके बाद नेक्स्ट है थारू मानते हैं। थारू कौन से धर्म को मानते हैं? थारू मानते हैं हिंदू धर्म को। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है दे कि थारू के थारू लोगों के देवी देवता कौन है? ठीक है, थारू लोगों के देवी देवता थारू लोगों के देवी देवता कौन है? पछावन, खड़गा भूत, काली, नगरियाई, भूमिया या भूमसेन, कोरोदेव, राकत, कलुआ आदि थारू लोगों के क्या हैं? देवी देवता हैं। तो हमने इसमें देखा कि थारू लोगों के देवी देवता कौन कौन हैं? पछावन, खड़गा भूत, काली, नगरियाई, भूमिया या भूमसेन, कोरोदेव, राकत, कलुआ आदि ये सभी क्या हैं?
थारू लोगों के देवी देवता हैं। उसके बाद नेक्स्ट है, बजहर नामक त्यौहार मनाया जाता है। तो थारू जनजाति के द्वारा ही बजहर नामक त्यौहार मनाया जाता है, ठीक है। बजहर नामक त्यौहार किससे रिलेटेड है? यह भी जो बजहर नामक त्यौहार है यह भी थारू जनजाति से ही रिलेटेड है। और बजहर नामक त्यौहार कब मनाया जाता है? बजहर नामक त्यौहार मनाया जाता है ज्येष्ठ या वैशाख माह में, ठीक है। थारू जनजाति में बजहर नामक त्यौहार कब मनाया जाता है? ज्येष्ठ या वैशाख में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, होली के अवसर पर थारू लोग कौन सा नृत्य करते हैं? होली के अवसर पर थारू थारू लोग खिचड़ी नृत्य करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, थारू लोगों की अर्थव्यवस्था किस पर आधारित है? थारू लोगों की अर्थव्यवस्था आधारित है कृषि, पशुपालन व आखेट पर। थारू लोगों की जो अर्थव्यवस्था है वो किस पर आधारित है? थारू लोगों की अर्थव्यवस्था आधारित है कृषि, पशुपालन व आखेट पर। इसके बाद अब हम नेक्स्ट देखते हैं भोटिया जनजाति को, ठीक है। भोटिया जनजाति किस प्रकार की जनजाति है? भोटिया जनजाति भी उत्तराखंड में पाई जाने वाली एक अर्ध घुमंतु जनजाति है। भोटिया जनजाति कैसी जनजाति है? एक अर्ध घुमंतु जनजाति है जो कि राज्य के उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़ आदि जिलों में निवास करती है, ठीक है। भोटिया एक क्या है? अर्ध घुमंतु जनजाति है जो राज्य के कौन-कौन से जिलों में है? विशेष रूप से राज्य के उत्तरकाशी में, चमोली में और पिथौरागढ़ आदि जिलों में जो भी ग्राम हैं दो सौ इक्यानवे ग्रामों में निवास करते हैं। और भोटिया की सर्वाधिक आबादी कहाँ पाई जाती है? भोटिया जनजाति की सर्वाधिक आबादी पिथौरागढ़ में पाई जाती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मारछा, तोलछा, जोहारी, शौका, दरमिया, चौंदासी, व्यासी, जाड़, जेठरा व छापड़ा या बखरिया आदि ये सभी क्या हैं? भोटिया की उपजातियां हैं। ये सभी क्या हैं? भोटिया की उपजातियां। एक बार फिर से देख लेते हैं भोटिया की उपजातियां कौन-कौन सी हैं। मारछा, तोलछा, जोहारी, शौका, दरमिया, चौंदासी, ब्यासी, जाड़, जेठरा व छापड़ा या बखरिया आदि ये सभी क्या हैं? भोटिया की उपजातियां हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोहार पिथौरागढ़ के भोटिया, शौका तथा धारचूला, ठीक है, जो कि पिथौरागढ़ के भोटिया रंग कहलाते हैं, जबकि नीति, माणा, चमोली के भोटिया क्या कहलाते हैं? रंगपा कहलाते हैं, ठीक है।
ये क्या क्या है? सबसे पहले हमने पढ़ा कि जो जोहार क्षेत्र है, जोहार जो कि पिथौरागढ़ है, ठीक है, पिथौरागढ़ का एक क्षेत्र है, जोहार पिथौरागढ़ के भोटिया क्या कहलाते हैं? शौका कहलाते हैं। जो धारचूला पिथौरागढ़ के भोटिया हैं वो क्या कहलाते हैं? रंग कहलाते हैं, ठीक है। पिथौरागढ़ में जो धारचूला क्षेत्र है वहाँ पर जो भोटिया रहते हैं वो रंग कहलाते हैं। और जबकि जो नीति माणा, ठीक है, चमोली के नीति माणा के जो भोटिया हैं वो रंगपा कहलाते हैं। ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको देख लीजिएगा। इसमें हमने पढ़ा जो चमोली के भोटिया हैं उनको मार्छा कहा जाता है, ठीक है। जो चमोली के भोटिया हैं उनको क्या कहा जाता है? मार्छा व तोलछा। दो शब्द यहाँ पे दिए गए हैं, मार्छा व तोलछा कहा जाता है। और उत्तरकाशी के भोटिया को जाड़ कहा जाता है, जबकि जो पिथौरागढ़ के भोटिया हैं उनको क्या कहा जाता है? पिथौरागढ़ के भोटिया को कहा जाता है दरमिया, चौदासी, दरमिया कहा जाता है, चौदासी कहा जाता है, ब्यासी व जौहारी। और इससे पहले हमने क्या पढ़ा था कि ज कि जो जोहार, पिथौरागढ़ का जोहार क्षेत्र है वहाँ के जो भोटिया लोग हैं उनको शौका कहा जाता है। पिथौरागढ़ का जो धारचूला क्षेत्र है, धारचूला के भोटिया लोग क्या कहलाते हैं? रंग कहलाते हैं, ठीक है। और जबकि जो नीति और माणा चमोली के जो भोटिया होते हैं वो क्या कहलाते हैं? रंगपा कहलाते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन अभी हमने पढ़ा कि जो चमोली के भोटिया लोग हैं उनको क्या कहा जाता है? मार्छा व तोलछा। मार्छा व तोलछा चमोली के भोटिया को कहा जाता है। उत्तरकाशी के भोटिया को जाड़ कहा जाता है, जबकि पिथौरागढ़ के जो भोटिया हैं उनको कहा जाता है दरमिया, चौदांसी, व्यासी व जोहारी कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंगर, जा जादुंग, नेलंग आदि उत्तरकाशी में जाड़ भोटांतिकों के हैं अंतिम गांव, ठीक है। इसमें ये कहा गया है कि उत्तरकाशी में जाड़ भोटांतिकों के अंतिम गांव कौन कौन से हैं? उत्तरकाशी में जाड़ भोटांतिकों के अंतिम गांव हैं अंगर, जादूंग, नेलंग आदि उत्तरकाशी में जाड़ भोटांतिकों के अंतिम गांव हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है चमोली के भोटांतिकों, ठीक है। अभी हमने पढ़ा कि उत्तरकाशी में जाड़ भोटांतिकों के अंतिम गांव हैं अंगर, जादुंग, नेलंग, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे कि चमोली में, ठीक है, जो चमोली में भोटांतिकों के अंतिम गांव कौन से हैं? चमोली में भोटांतिकों के अंतिम गांव हैं माणा, वनाकुली, औध आदि अलकनंदा घाटी चमोली में भोटांतिकों के अंतिम गांव हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है नीति, ठीक है, नीति नीति घाटी चमोली में भोटांतिकों का अंतिम गांव है, ठीक है। जो नीति घाटी चमोली में भूटांतिकों का अंतिम गांव कहाँ है? नीति, ठीक है, नीति, नीति घाटी चमोली में भूटांतिकों का अंतिम गांव है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें इसमें बताया गया है कि पिथौरागढ़ में, जो पिथौरागढ़ है, पिथौरागढ़ में भूटांतिकों का अंतिम गांव कौन सा है? पिथौरागढ़ में भूटांतिकों के अंतिम गांव हैं डुंग, मिलम, मिलम, तेडांग, जोलिम, कौंग, कुटी आदि पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में भूटांतिकों के अंतिम गांव हैं। ठीक है। जाड़ भोटिया अपने को मानते हैं। जाड़ भोटिया अपने को क्या मानते हैं? जाड़ भोटिया अपने को जनक का वंशज मानते हैं। ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म धर्मानुयायी होते हैं। बौद्ध धर्मानुयायी कौन होते हैं? जो जाड़ भोटिया हैं वो बौद्ध धर्म को मानने वाले होते हैं या बौद्ध बौद्ध धर्म के अनुयायी होते हैं जाड़ भोटिया। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जाड़ लोगों की भाषा है। जाड़ लोगों की भाषा क्या है? रोम्बा। रोम्बा क्या है? जाड़ लोगों की भाषा है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, लौहसर व सूरगेन जाड़ लोगों का त्यौहार है। ठीक है, जो जाड़ लोगों के त्यौहार के बारे में बताया है कि लौहसर व लौहसर व सूरगेन, लौहसर व सूरगेन जाड़ लोगों का त्यौहार है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जाड़ को छोड़कर शेष भोटिया स्वयं को क्या मानते हैं? जाड़ को छोड़कर शेष भोटिया स्वयं को खस राजपूत मानते हैं। जाड़ को छोड़ छोड़कर शेष भोटिया स्वयं को खस राजपूत मानते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोटिया हिमालय की तिब्बती बर्मी भाषा परिवार की कितनी भाषा बोलते हैं? भोटिया हिमालय की तिब्बती बर्मी भाषा परिवार की छह भाषाएं, छह बोलियां, ठीक है, छह बोलियां बोलते हैं। क्या था क्वेश्चन? कि भोटिया हिमालय की, भोटिया लोग जो हैं वो हिमालय की तिब्बती वर्मा, जो हिमालय है, हिमालय की तिब्बती वर्मा भाषा परिवार की कितनी बोलियां भोटिया, भोटियाओं के द्वारा, भोटियाओं के द्वारा बोली जाती है, यानी छह बोलियां बोली जाती हैं। ठीक है, हिमालय की तिब्बती तिब्बती बर्मी भाषा परिवार की जो छह बोलियां हैं उनको भोटिया बोलते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है, मतलब भोटिया जनजाति के द्वारा हिमालय की तिब्बती तिब्बती बर्मी भाषा परिवार की छह बोलियां बोली जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोटिया किस प्रजाति हैं, वो किस प्रजाति के हैं?
तो इसमें जो भोटिया लोग हैं, जो भोटिया जनजाति है, ये किस प्रजाति की है? इसकी प्रजाति है तिब्बती एवं मंगोलियन मिश्रित। ठीक है, भोटिया किस प्रजाति के हैं? तो भोटिया की प्रजाति है तिब्बती एवं मंगोलियन मिश्रित। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोटिया लोगों का शीतकालीन आवास क्या कहलाता है? भोटिया लोगों का शीतकालीन आवास गुंडा या मुंसा कहलाता है। ठीक है, भोटिया लोगों का शीतकालीन आवास गुंडा या मुंसा कहलाता है, जबकि भोटिया लोगों का जो ग्रीष्मकालीन आवास है वो क्या कहलाता है? मैत कहलाता है। इसको भी ध्यान रखिएगा कि भोटिया लोगों का शीतकालीन आवास गुंडा या मुंसा कहलाता है और वहीं भोटिया लोगों का जो ग्रीष्मकालीन आवास है उसको मैत कहा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्या या मर्जिया, ठीक है, जो कि क्या है? मक्खनी चाय है। ज्या या मर्जिया क्या है? मक्खनी चाय है। और मरजादू तथा चक्ति या छंग, छंग किसको कहा गया है? मदिरा को कहा गया है। भोटिया लोगों के क्या हैं? ये सब प्रिय पेय हैं। भोटिया लोगों के प्रिय पेय क्या क्या हैं? ज्या या मर्जिया, जिसको कि मक्खनी चाय को कहा गया है ज्या या मर्जिया। और उसके बाद है मरजादू तथा चकती या मरजादू तथा चकती या छंग, छंग किसको कहा गया है? मदिरा को। ये सभी क्या हैं? भोटिया लोगों के प्रिय पेय हैं। इसके बाद नेक्स्ट है तत्सत, ठीक है, तत्सत व दमोला भोटिया में विवाह की दो प्रमुख क्या हैं? विधियां हैं। ठीक है, ये पूछा जाए कि दमोला किससे, दमोला पद्धति किससे रिलेटेड है या तत्सत पद्धति किससे रिलेटेड है, तो ये भोटियाओं के विवाह से रिलेटेड दो प्रमुख विधियां हैं। ठीक है, तत्सत व दमोला, तत्सत व दामोला, ठीक है, तत्सत व दामोला भोटिया में विवाह की दो प्रमुख विधियां हैं। विवाह की दो प्रमुख विधियां हैं। क्या क्या हैं? तत्सत व दामोला भोटिया में विवाह की दो प्रमुख विधियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके बाद, विवाह के अवसर पर भोटिया कौन सा नृत्य करते हैं? भोटिया विवाह के अवसर पर भोटिया करते हैं पौणा नृत्य। ठीक है, विवाह के अवसर पर भोटिया करते हैं पौणा नृत्य। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोटिया अपने सगे संबंधियों को क्या कहते हैं? भोटिया अपने सगे संबंधियों को स्वरा कहते हैं। ठीक है, भोटिया अपने सगे संबंधियों को स्वरा कहते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूमियाल, ग्वाला, ग्वाला, ठीक है, ग्वाला, ग्वाला, बैग रैग चिम, बैग रैग चिम, नंदा देवी, दुर्गा, कैलाश पर्वत, द्रोणगिरी, हाथी पर्वत आदि भोटिया, भोटिया जनजाति के प्रमुख देव हैं, यानी इनके प्रमुख पूज्य देव हैं। इनकी पूजा की जाती है भोटिया जनजाति में। भोटिया जनजाति के प्रमुख पूज्य देव कौन हैं? भूमियाल, ग्वाला, बैग बैग रैग चिम, बैग रैग चिम, नंदा देवी, दुर्गा, कैलाश पर्वत, द्रोणगिरी, हाथी पर्वत, ये सभी क्या हैं? भोटिया जनजाति के पूज्य देव हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौका भोटिया में प्रत्येक बारह वर्ष में मनाया जाता है कंडाली या किरजी उत्सव को। सौका भोटिया में, ठीक है, जो सौका भोटिया है, शौका भोटिया में प्रत्येक बारहवें वर्ष कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? शौका भोटिया में प्रत्येक बारहवें वर्ष कंडाली या किरजी उत्सव मनाया जाता है। एग्जाम में इस तरीके से पूछा जा सकता है कि कंडाली या किरजी उत्सव कौन सी जनजाति का है या किससे रिलेटेड है? तो कंडाली या किरजी उत्सव कौन सी जनजाति से रिलेटेड है? भोटिया जनजाति से। कंडाली या किरजी उत्सव भोटिया जनजाति से रिलेटेड है, जो कि सौका भोटिया में, ठीक है, सो शौका भोटिया में प्रत्येक बारहवें वर्ष मनाया जाता है कंडाली या किरजी उत्सव। उसके बाद नेक्स्ट है तुवेरा, बाजू, तिमला, तिमली, तिमली आदि भोटिया के क्या हैं? भोटिया के प्रमुख लोकगीत हैं, ठीक है। भोटिया जनजाति के प्रमुख लोकगीत कौन कौन से हैं? तुवेरा, बाजू, तिमली। तुवेरा, बाजू, तिमली आदि भोटिया जनजाति के प्रमुख लोकगीत हैं। उसके बाद नेक्स्ट है भोटिया का मुख्य वाद्य यंत्र है। भोटिया जनजाति का मुख्य वाद्य यंत्र क्या है? हुड़की, जो क्या है, जिसको कि क्या कहा गया है, हुड़का या हुड़के कह सकते हैं, ठीक है। भोटिया जनजाति का मुख्य वाद्य यंत्र है हुड़के, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है भोटिया का मुख्य वाद्य यंत्र हमने देखा कि वो क्या था, हुड़के है। उसके बाद नेक्स्ट है भोटिया अर्थव्यवस्था किस पर आधारित है? तो जो भोटिया अर्थव्यवस्था है, भोटिया अर्थव्यवस्था भी कृषि, पशुपालन, दस्तकारी व व्यापार पर आधारित है। भोटिया अर्थव्यवस्था आधारित है कृषि, पशुपालन, दस्तकारी व व्यापार पर। तो ये आज हमने पढ़ा अपने इस लेक्चर में। सबसे पहले अपने इस लेक्चर में हमने पढ़ा थारू जनजाति की कुछ इम्पॉर्टेंट चीज़ों को हमने जाना। उसके बाद नेक्स्ट हमने भोटिया जनजाति की जो संस्कृति है उसको जाना। तो ठीक है, I hope आपको समझ में आया हो। अपने नेक्स्ट लेक्चर में हम उत्तराखंड की जो प्रमुख जनजातियां हैं, जो अन्य जनजातियां हैं, इसी क्रम में आगे बढ़ाते हुए उनको पढ़ेंगे। और अब बची हैं बोक्सा और राजी जनजाति, ठीक है, और तो उनको हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में कंप्लीट करेंगे। अभी का लेक्चर यहीं पे रखते हैं। Thanks for watching.